Hello friends, Foundations of R software के कोर्स में आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। अब तक आपने देखा कि हम लोगों ने आर सॉफ्टवेयर को समझने के लिए जो हमको छोटी-छोटी बातें होती हैं उनके बारे में एक बेसिक बैकग्राउंड को समझने की कोशिश करी है। अब उम्मीद करते हैं कि आपको आर सॉफ्टवेयर में जो छोटे-छोटे हमारे ऑपरेशंस होते हैं उनको एग्जीक्यूट करके कैसे आगे बढ़ना है इसके बारे में समझ में आ गया होगा। तो अब हम आज से अपने इस लेक्चर में आर सॉफ्टवेयर के एक और एस्पेक्ट के बारे में बात करेंगे और वो है कैलकुलेशंस। कोई भी सॉफ्टवेयर होता है तो उसमें हम कैलकुलेशंस करना चाहेंगे, कंप्यूटेशन करना चाहेंगे, सिमुलेशन करना चाहेंगे इत्यादि। तो आर के अंदर इन कैलकुलेशन, कंप्यूटेशन इत्यादि को कैसे किया जाए। अब जब भी हम आर सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो आपने देखा था कि आर में हमारे पास दो तरह की वैल्यूज़ होती हैं। एक होती है स्केलर वैल्यूज़ और दूसरी होती हैं वेक्टर के फॉर्म में, जिनको हम कहते हैं डेटा वेक्टर। अब जब भी हम अपने आर सॉफ्टवेयर में काम करते हैं तो हमारे पास तीन तरह के ऑप्शंस होते हैं। पहले ऑप्शन में हम खाली खाली स्केलर्स को कंसीडर कर रहे हैं, जैसे कि स्केलर है जैसे टू थ्री फोर नंबर हैं, उनको हम ऐड कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, गुणा कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं इत्यादि। दूसरा ऑप्शन है कि हम स्केलर और डेटा वेक्टर दोनों का कॉम्बिनेशन ले रहे हैं, और तीसरा ऑप्शन है कि हम सिर्फ डेटा वेक्टर्स के बीच में अपने मैथमेटिकल ऑपरेशंस कर रहे हैं। तो हम इन तीनों एस्पेक्ट को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे और आप देखेंगे कि आर जिस तरीके से कार्य करता है ये बाकी सॉफ्टवेयर से हो सकता है कि थोड़ा सा अलग हो। इसलिए मेरा उद्देश्य इस लेक्चर में आपको कैलकुलेशंस को समझाना नहीं है। मेरा उद्देश्य ये है कि आर उन कैलकुलेशंस को कैसे कर रहा है ये आपको समझना चाहिए। उससे एडवांटेज क्या होगा, उससे फ़ायदा क्या होगा कि जब आपको ये पता चल जाएगा कि आर इन कैलकुलेशंस को कैसे कर रहा है तो फ्यूचर में जब भी आप अपना प्रोग्राम लिखेंगे, आप अपना फंक्शन लिखेंगे, देन आपको ये मालूम है कि इस काम को करने के लिए हमको उसको आर सॉफ्टवेयर में कैसे लिखना है।
इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस लेक्चर में जब मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं तो कहीं पर मैं अगर ये कहता हूं कि टू प्लस थ्री है तो मेरा इंटरेस्ट ये बिल्कुल आपको बताने में नहीं है कि टू और थ्री का सम पाँच होता है। मेरा उद्देश्य ये है कि टू और थ्री यहाँ पर कैसे ऐड हो रहे हैं, इनके बीच में क्या ऑपरेशन हो रहा है। तो चलिए हम इस लेक्चर को आरंभ करते हैं और इस लेक्चर में हम आपको स्केलर्स के बीच में कैसे हमारे मैथमेटिकल कंप्यूटेशंस होते हैं उसके बारे में बात करेंगे और फिर हम डेटा वेक्टर और स्केलर के बीच में हमारे किस तरह के ऑपरेशंस होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। और इसके पहले मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी ने कैलकुलेटर तो यूज़ ही किया होगा। जब मैं इस लेक्चर को आरंभ कर रहा हूं और जब मैं स्केलर्स की बात कर रहा हूं तो मैं आपको एक लाइन में, में सारे सारे कैलकुलेशन समझा सकता हूं कि जब भी हम आर सॉफ्टवेयर में स्केलर की बात करते हैं तो उनका कंप्यूटेशन बिल्कुल कैलकुलेटर की तरह होता है। इसका क्या मतलब है, चलिए हम इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और इसको समझते हैं। तो कैसा मैंने आपको बताया कि आर के अंदर हर तरीके के जो कैलकुलेशंस हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न, मतलब जोड़ना, घटाना, गुणा करना, भाग करना इत्यादि, ये सारे के सारे संभव हैं और उनको किया जा सकता है। साथ ही आर के अंदर कुछ बिल्ट इन फंक्शंस भी होते हैं जिनके द्वारा हम कंप्यूटेशन को बहुत आसानी से कर सकते हैं। आर के अंदर एक और सुविधा है कि आर के अंदर जो भी हमारे कैलकुलेशंस हैं वो हम स्केलर्स और डेटा वेक्टर्स दोनों के ऊपर कर सकते हैं। इसलिए जब भी हम आर में कंप्यूटेशन की बात करते हैं देन हमारे पास कंप्यूटेशन में स्केलर्स वर्सेस स्केलर, अर्थात हम खाली स्केलर्स के बीच में कंप्यूटेशन कैसे करेंगे, स्केलर वर्सेस डेटा वेक्टर, अर्थात कि स्केलर और डेटा वेक्टर के कॉम्बिनेशन अगर हैं तो उसमें कंप्यूटेशन कैसे करेंगे, और अगर हमारे पास सिर्फ डेटा वेक्टर्स ही हैं तो उनके बीच में कंप्यूटेशन कैसे करेंगे। ये तीनों तरह की सुविधाएं हैं और हमको ये समझना है कि ये हमारे ऑपरेशंस कैसे होते हैं। तो सबसे पहले हम स्केलर्स की बात करते हैं। तो स्केलर्स के अंदर जो हमारे कंप्यूटेशंस होते हैं वो बिल्कुल हूबहू वैसे ही होते हैं जैसा कि कैलकुलेटर में होते हैं। जैसे कि अगर आपको एडिशन का काम करना है, जोड़, अब जोड़ने का साइन हमारा क्या होता है, प्लस। तो अब अगर हमको दो और तीन को ऐड करना है तो हमको यहाँ पे सिंपली लिखना है टू प्लस थ्री और इसका उत्तर हमारा आ जाएगा पाँच।
और ऐसी अगर हमको गुणा करना है तो इसका हमारा सिंबल जैसे गणित में तो होता है क्रॉस करके ऐसे, लेकिन कैलकुलेटर में जो होता है ऐसे स्टार होता है। तो यही स्टार सिंबल हमारा मल्टीप्लिकेशन को इंडिकेट करता है। और अगर हमको दो और तीन को मल्टीप्लाई करना है तो हमको लिखना पड़ेगा टू स्टार थ्री, और इसको आप अगर जैसे ही एंटर करेंगे तो इसका आंसर सिक्स आ जाएगा। और यही काम आप यहाँ भी देख सकते हैं, मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिया हुआ है जहाँ पे टू प्लस थ्री और टू इंटू थ्री का आउटकम आपको दिया हुआ है। मैं आपको आर सॉफ्टवेयर के अंदर भी इसको करके दिखाऊंगा। उसी तरीके से अगर आपको घटाने का काम करना है तो इसका सिंबल क्या होता है, माइनस। तो आपको अगर कैसे दो में से तीन को सब्ट्रैक्ट करना है तो आपको लिखना होगा टू माइनस थ्री, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि आप कैलकुलेटर में लिखते हैं, और इसका उत्तर एंटर करने पे आ जाएगा माइनस वन। और उसी तरीके से अगर आपको भाग करना है तो भाग करने का हमारा जो गणित में सिंबल होता है वो इस तरीके का होता है, और कैलकुलेटर में जो सिंबल हमारा ऐसा स्लैश साइन होता है। तो यहाँ पर अगर आपको आर सॉफ्टवेयर में तीन में से दो को भाग करना है तो हम ऐसे लिखेंगे थ्री स्लैश टू, और इसका उत्तर देखिए क्या आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव। और इसके अलावा अगर आपको कोई ऐसा गणित का एक्सप्रेशन है जिसके अंदर मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, एडिशन, डिवीजन सब कुछ इन्वॉल्व है, तो जो भी आपने अपने एलिमेंट्री क्लासेस में, छोटे क्लासेस में गणित के रूल पढ़े थे कि सबसे पहले जिस तरीके से हमारे ऑपरेशंस होते हैं मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन को, वही नियम यहाँ भी लगेगा। तो जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है two into three minus four plus five divided by six, इसको अगर आप अगर कंप्यूट करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा टू पॉइंट एट थ्री। तो इसमें कोई फ़र्क नहीं, जो आपने अपने एलिमेंट्री क्लासेस में, छोटे क्लासेस में गणित के रूल पढ़े थे वही यहाँ पर ही, यहाँ भी आपके वैलिड रहेंगे। तो चलिए आगे बढ़ने के पहले मैं आपको ये सारे ऑपरेशंस आर सॉफ्टवेयर में करके भी दिखा देता हूँ, सो that कि आपको कॉन्फिडेंस आ जाना चाहिए कि ऐसे ही होता है। जैसे अब हम यहाँ पे हम कोई दो नंबर लेते हैं, मान लीजिए फोर प्लस टू, तो आप देखेंगे ये हमारा हो गया सिक्स। अगर आपको सब्ट्रैक्शन करना है तो आप कर दीजिए फोर माइनस टू, तो ये हो जाएगा टू। और अगर टू में से अगर हम फोर को घटाना चाहते हैं तो देखिए ये माइनस टू हो जाएगा। और अगर हम फोर में से फोर और दो का मल्टीप्लिकेशन करना चाहते हैं तो हमारा हो जाएगा फोर स्टार टू और ये हो जाएगा एट। और अगर हम चार में से दो को अगर हम डिवाइड करना चाहते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा टू। और अगर हम टू को फोर से भी डिवाइड करना चाहते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो ये तो आप समझते ही हैं। तो आपने देखा कि इस तरह के जो बेसिक ऑपरेशंस करना आर में बिल्कुल वैसे ही है जैसा कि हम कैलकुलेटर में कैलकुलेशंस करते हैं। अब इन बेसिक कैलकुलेशंस करने के बाद में ए, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आर के अंदर जो भी कैलकुलेशंस होते हैं उसमें से एक रूल जो आपने अपने एलिमेंट्री क्लासेस में पढ़ा होगा, बॉडमास किसको हम कहते हैं, यही नियम हमारा यहाँ भी एप्लीकेबल होता है। इसका मतलब क्या होता है कि जो भी हमारे कैलकुलेशंस होंगे इसी बॉडमास का जो ऑर्डर है उसके अनुसार होंगे। अर्थात बॉडमास में बी का मतलब है ब्रैकेट, उसके बाद ओ का मतलब है ऑर्डर्स, अर्थात जैसे आवर्स अगर हम लिखते हैं दो की पावर थ्री, उसके बाद में डिवीज़न भाग, उसके बाद में एम मल्टीप्लिकेशन, उसके पास में ए एडिशन जोड़ना, एस फॉर सब्ट्रैक्शन। इसी ऑर्डर में आपके सारे सारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं। और जिस तरीके से गणित में हमारे जो भी कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस है और उसके अंदर अगर, अगर हमारे पास एक से ज़्यादा ऑपरेटर्स हैं like addition, subtraction, multiplication, division इत्यादि, तो हमको पता है कि उसके अंदर जो हमारा नियम कहता है कि हमको फिर लेफ़्ट टू राइट उसी ऑर्डर में बढ़ना पड़ता है बॉडमास के ऑर्डर में। तो वही नियम जो आपके गणित में इस्तेमाल होते हैं वही नियम यहाँ पर आर के अंदर भी इस्तेमाल हो रहे हैं। ये बात आपको याद रखनी है। अब एक अंतर आता है, हमको गणित में बताया गया था कि हमारे पास तीन तरह के ब्रैकेट्स होते हैं, एक ऐसा सिंपल ब्रैकेट जिसको हम कहते हैं साधारण, एक करली ब्रैकेट और एक स्क्वायर ब्रैकेट। तो जो आर सॉफ्टवेयर में खाली हमारा ये जो सिंपल ब्रैकेट है खाली यही इस्तेमाल होता है। ये जो करली ब्रैकेट हैं और जो स्क्वायर ब्रैकेट हैं इनका इस्तेमाल हम आर सॉफ्टवेयर में कुछ और कार्यों के लिए करते हैं। और ये कार्य क्या होते हैं इसको हम आने वाले लेक्चर्स में आपको समझाएंगे। तो अगर आपको यहाँ पर आर सॉफ्टवेयर में अगर आपको इस तरह के कई ब्रैकेट्स को इस्तेमाल करना है तो उसका एक ही तरीका होता है कि आपने पहला ब्रैकेट लिया और दूसरा ब्रैकेट भी आपने उसी ब्रैकेट को लिख करके लिख दिया। जैसे कि अगर हम कहें कि अगर हमारे पास टू प्लस थ्री लिखा हुआ है ऐसे करके, तो यहाँ पे हमको ये जो करली ब्रैकेट है इसको भी हमको सिंपल ब्रैकेट से ही रिप्लेस करना पड़ेगा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये थोड़ा सा अंतर होता है, लेकिन आप अगर देखेंगे कि मैक्सिमम कैलकुलेटर्स में भी इसी तरीके का कार्य होता है।
ऐसे उदाहरण के लिए अगर हम आपको यहाँ पे बताएं, अब एक बहुत आसान सा एक्सप्रेशन लेते हैं आपको समझाने के लिए। अगर हमने यहाँ पे लिखा है टू प्लस थ्री और इसके बाद देखिए इसको ब्रैकेट में बंद कर दिया है, उसके बाद में लिखा है into five plus five minus ten. तो अब इसका ऑपरेशन कैसे होगा? सबसे पहले तो ये टू प्लस थ्री फाइव हो जाएगा, फिर उसके बाद में मल्टीप्लिकेशन का काम होगा ब्रैकेट के बाद में, तो ये फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। उसके बाद में एडिशन का काम होगा तो twenty five plus five thirty हो जाएगा। उसके बाद में सब्ट्रैक्शन होगा तो थर्टी में से टेन सब्ट्रैक्ट होगा तो क्या बचेगा, ट्वेंटी। उसी तरीके से आप अगर यहाँ पे अगर आप अगर यहाँ पर भी आप अगर ब्रैकेट साइन लगाना चाहते हैं इसी एक्सप्रेशन में, तो देखिए पहला ब्रैकेट साइन आपने ये लगा दिया, ये है, दूसरा ब्रैकेट साइन आपने ये लगा दिया। तो जो भी हमारा ब्रैकेट साइन का ओपनिंग है उसका क्लोजिंग भी होगा, और थर्ड ब्रैकेट साइन आपने यहाँ पे लगा दिया ये वाला। अब इसका जो ऑपरेशन क्या होगा, सबसे पहले ये जो पहला पेयर है पैरेंथेसिस में, पहले ये ऑपरेट होगा, उसके बाद में फिर जो सेकंड ब्रैकेट है, हम अंदर से बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये जो सेकंड ब्रैकेट है उसके बाद होगा, उसके बाद हम और बाहर जाएंगे तो ये जो हमारा थर्ड ब्रैकेट है ये आपका ऑपरेट होगा। तो उसी तरीके से आपके ये सारे के सारे कार्य होते जाएंगे। जैसे कि आप अगर यहाँ पे देखने की कोशिश करें तो टू प्लस थ्री फाइव हो गया, उसके बाद में फाइव इंटू फाइव यहाँ पर ट्वेंटी फाइव हो गया, और ट्वेंटी फाइव में फिर इसके बाद में ब्रैकेट के अंदर यहाँ से ये प्लस फाइव हो गया तो ये थर्टी हो गया, राइट। उसके बाद में जो आगे का ब्रैकेट है ये वाला, ये आपका खुलेगा तो थर्टी में से टेन आपका गया, माइनस टेन, ट्वेंटी हो गया। और ट्वेंटी करने के बाद में अब जो ब्रैकेट के बाहर आपका डिवीज़न साइन है तो डिवाइडेड बाई टू हो गया, उत्तर आ गया टेन। तो यही आपका जो ऑपरेशन का ऑर्डर है ये आपका गणित में काम करेगा और ये आर के अंदर भी कार्य करेगा। और यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने आपको इसका स्क्रीनशॉट भी दिया हुआ है जिससे कि आप फिर ऑपरेशन को खुद से कर सकें, राइट। अब हम आपको ये वाले ऑपरेशन चलिए पहले आपको आर सॉफ्टवेयर में भी करके आपको हम दिखा देते हैं सो that कि आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाए और फिर हम आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। तो देखिए इसको हमने किया तो ये हमारा आ गया ट्वेंटी। और इसी में अगर हम मान लीजिए अपने अगर हम ब्रैकेट को अगर हम यहाँ पे फिर से बंद कर देते हैं और जो भी हमारी वैल्यू आ रही है उसको अगर हम मान लीजिए टू से अगर हम डिवाइड कर देते हैं तो देखिए आंसर आ जाएगा टू। और उसके अलावा आप अगर यहाँ पर कोई भी अगर आप, आप अगर किसी भी फॉर्मेट में आपको जहाँ भी जैसे ब्रैकेट लगाना है आप इसको अगर लगा देंगे तो इसमें से कोई समस्या की बात नहीं आएगी। जो आपने Mathematics में, गणित में, अर्थमेटिक में पढ़ के रखा हुआ है वही कार्य आपके यहाँ भी होते रहेंगे। अब हम आपको एक छोटी सी बात बताने जा रहे हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यह है ब्लैंक स्पेस के बारे में। जब भी हम आर सॉफ्टवेयर में मैथमेटिकल ऑपरेशंस करते हैं तो उसमें ब्लैंक स्पेस की कोई वैल्यू नहीं होती, उसका कोई रोल नहीं होता है। वह आपके कैलकुलेशंस को कहीं से भी अफेक्ट नहीं करेगा। इसका मतलब क्या हुआ? जैसे कि देखिए, हमको अगर दो और पाँच को ऐड करना है तो हमने यहाँ पे लिखा टू प्लस फाइव और आप यहाँ पे दे देंगे, देखेंगे कि यहाँ पे कोई ब्लैंक स्पेस नहीं है, सबको मैंने एक साथ लिखा हुआ है, तो आपका उत्तर आ गया सात। अब मैंने क्या किया कि इस प्लस साइन के दोनों ओर, बाएँ और दाहिने साइड में मैंने दोनों ओर यहाँ पे कुछ ब्लैंक स्पेस दे दी। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में। लेकिन फिर भी आप इसको एंटर करेंगे तो आपका जो उत्तर है वो सेवन ही आएगा। अब अगर हम इसी ब्लैंक स्पेस को इस प्लस साइन के लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पर अगर हम इंक्रीज भी कर देते हैं, हम देखिए यहाँ पे ज़्यादा स्पेस है, राइट, तो भी लेकिन आपका उत्तर सात ही आएगा। और अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में बहुत स्पेस दे देते हैं और राइट हैंड साइड में कोई स्पेस नहीं है तो भी हमारा उत्तर सेवन ही आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो ब्लैंक स्पेस आपने दी है किसी ऑपरेटर में, ऑपरेटर के लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड में, इसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। लेकिन अब सवाल आता है कि मैं ये आपको ये बात क्यों यहाँ पे समझा रहा हूँ। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको याद होगा कि हमने अपने आर सॉफ्टवेयर में दो तरह की वैल्यूज़ पढ़ी थी। एक थी आपकी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ और दूसरी थी आपकी कैरेक्टर्स। जैसे कि आपको याद होगा मैंने पहले के लेक्चर्स में एक एग्जाम्पल लिया हुआ है एप्पल। तो जब भी हम कभी कैरेक्टर को देते हैं तो हम उस कैरेक्टर को इस डबल कोट के अंदर देते हैं, डबल कोट या सिंगल कोट जो भी है उसके अंदर देते हैं। अब हम डबल कोट के अंदर अगर हम एप्पल मान लीजिए ऐसे लिखते हैं कि ये ब्लैंक स्पेस मैंने दे दी और फिर हमने लिखा एप्पल, तो ये और ये दोनों में अंतर होगा। और जो आर सॉफ्टवेयर है, जो भी हम कैरेक्टर के अंदर ब्लैंक स्पेस लेंगे उसको रीड करेगा, उसको एक्सेप्ट करेगा, उसको मानेगा। तो इसका इस्तेमाल कहाँ पे होगा?
कि जब भी हम आगे आने वाले लेक्चर्स में हम अपने प्रिंट कमांड और फॉर्मेटिंग कमांड्स की बात करेंगे तो हम देखेंगे कि जब मुझको किसी कैरेक्टर को प्रिंट करना है तो उसमें अगर हम यहाँ पर ब्लैंक स्पेस देते हैं तो वह ब्लैंक स्पेस वहाँ पर एज सच एक्सेप्ट होगी। तो इसलिए आपको मैं यहाँ पे इस बात को बहुत क्लियरली बताना चाहता था कि जब हम Mathematics में करते हैं तो ब्लैंक स्पेस की कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन जब हम कैरेक्टर्स को हैंडल करेंगे तो उसमें हमारी ब्लैंक स्पेस की वैल्यू होगी। चलिए हम आपको इसको पहले आर सॉफ्टवेयर में करके भी दिखा देते हैं सो that कि आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने किया टू प्लस फाइव कितना उतर आ गया सेवन। अब मैंने कर दिया टू और कई सारी ब्लैंक स्पेस दे दी मैंने आपको यहाँ पे, तो कितना हो गया टू प्लस फाइव, फिर से देखिए आ गया सेवन। और अगर हम इसमें से और भी अगर हम करना चाहें, मैंने एक और स्पेस दी और एक और स्पेस मैंने नहीं दी, तो भी देखिए उत्तर क्या आएगा सेवन। और ये तो उदाहरण मैंने आपको एडिशन का लिया है, लेकिन आप अगर यहाँ पर मान लीजिए अगर हम कहते हैं कि आपको सब्ट्रैक्शन करना है या बाकी ऑपरेशन करना है तो उसमें क्या होगा, देखिए फाइव माइनस टू कितना होता है थ्री। अब अगर हम फाइव के बाद अगर हम यहाँ पे ब्लैंक स्पेस दे, दे देते हैं और फिर हम कहते हैं फाइव माइनस टू, तो ये भी देखिए आ गया थ्री। उसी तरीके से अगर हम फाइव इंटू टू करते हैं, यहाँ पे मैंने कोई स्पेस नहीं दी, उत्तर, उत्तर आ गया दस। अब, अब इसी में, इसी में मैंने अगर मान लीजिए स्पेस दे दी और अगर फाइव इंटू टू कर दिया तो ये आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा आपका दस। और इसमें से ब्लैंक स्पेस की देखिए इसमें से कोई भी वैल्यू नहीं आई। उसी तरीके से अगर हम डिवीज़न की बात करते हैं तो फाइव डिवाइडेड बाई टू कितना हो गया टू पॉइंट फाइव। और इसी में अगर हम फाइव के आगे अगर हम ब्लैंक स्पेस दे देते हैं और फिर हम इसमें से टू से डिवाइड करते हैं तो देखिए फिर भी हमारा आंसर आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर इस ब्लैंक स्पेस से यहाँ पर कोई भी अंतर नहीं आने वाला है और आपकी कैलकुलेशंस में कोई फ़र्क नहीं होगा। अब जो आपको मैंने बताया है कैलकुलेशंस, ये तो बिल्कुल उसी तरीके से है जैसा कि कैलकुलेटर में होता है और हमने यहाँ पे स्केलर्स के बीच में लिया है। मैंने आपको उदाहरण के लिए मैंने आपको दो स्केलर्स लिए हैं, लेकिन आप अगर चाहें तो आप दो से ज़्यादा भी स्केलर्स होंगे तो भी आपका ये सारे काम हूबहू वैसे ही करेंगे जैसा कि हमारे अर्थमेटिक में होता है। अब हम आपको दूसरे तरह के कैलकुलेशंस के बारे में बताना चाहेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हमारे पास दो तरह की वैल्यूज़ होती हैं, एक होती है स्केलर और दूसरा होता है डेटा वेक्टर। इस डेटा वेक्टर में क्या होता है, जैसा मैंने आपको बताया था कि अगर आपको कई सारी वैल्यूज़ को आपस में कंबाइन करना होता है, जैसे हम कहें कि हमको वन टू थ्री फोर को एक साथ कंबाइन करना है, तो इसके लिए हम सी ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हैं, लोअर केस अल्फ़ाबेट में सी, और इसको हम अगर किसी वेरिएबल में अगर हम असाइन कर देंगे एक्स, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा है डेटा वेक्टर।
तो आर सॉफ्टवेयर में जब भी हम कभी डेटा वेक्टर की बात करते हैं और उसके ऊपर हम अपने मैथमेटिकल ऑपरेशंस की बात करते हैं तो इसमें बाकी सॉफ्टवेयर में जिस तरह के ऑपरेशंस होते हैं और जैसा आर सॉफ्टवेयर में होता है उसमें थोड़ा सा अंतर होता है। इसलिए मैं आपको यहाँ पे आज लेक्चर में जो एक डेटा वेक्टर और एक स्केलर उनके ऑपरेशंस करके मैं आपको दिखाना चाहूँगा। लेकिन मेरा ऑब्जेक्टिव ये बिल्कुल भी नहीं है कि मैं आपको इसका जो मैथमेटिकल आउटपुट है उसके बारे में बताऊँ। मेरा ऑब्जेक्टिव है कि जब हम डेटा वेक्टर और स्केलर को ले रहे हैं तो उनके बीच में कैसे ऑपरेशंस हो रहे हैं, उसके पीछे क्या मेथडोलॉजी है, ये मैं आपको यहाँ पे समझाना चाहूँगा। और ये मैं जब मैं पहला उदाहरण लूँगा उसी के थ्रू मैं आपको जब समझाऊँगा तो आपको बाकी के जो भी उदाहरण होंगे वह स्वयं ही समझ में आ जाएंगे बिना किसी समस्या के। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो मेरा पहला एग्जाम्पल है जहां पर मैंने एक ये डेटा वेक्टर लिया है जिसमें वैल्यूज़ है दो तीन पाँच सात और उसको मैं एक स्केलर, तो ये हमारा क्या है डेटा वेक्टर और ये हमारा क्या है स्केलर, इसके इसके बीच में आ, आ, में ऑपरेशन कैसे होता है ये मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखिए इसमें से क्या होता है, अगर मान लीजिए मैंने एक डेटा वेक्टर लिया है टू थ्री फाइव और सेवन, अब इसमें से हम इस टेन को ऐड करना चाहते हैं। तो अब इसका जो ऑपरेशन होगा उसमें से क्या होगा कि ये जो हमारा नंबर है टेन, ये हर एक एलिमेंट में आकर के ऐड हो जाएगा। ये जो टेन वैल्यू है ये टू के ऊपर आएगी तो ये बन जाएगा टू प्लस टेन और इसकी वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व, बारह। उसके बाद ये हमारा जो भी डेटा वेक्टर में अगला एलिमेंट है तीन, इसके ऊपर आएगा और ये हो जाएगा थ्री प्लस टेन और इसका उत्तर आ जाएगा थर्टीन। फिर यह जो दस है ये हमारा पाँच के ऊपर आ जाएगा और पाँच में दस ऐड हो जाएगा और इसका उत्तर आ जाएगा फिफ्टीन। और फिर जो हमारा दस है ये हमारा सेवन के ऊपर आ जाएगा और हमारा उत्तर आ जाएगा सेवन प्लस दन टेन अर्थात सेवनटीन। तो यही देखिए यहाँ पे स्क्रीनशॉट में आया है। तो मैं आपको यहाँ पे दो और दस का जोड़ या तीन या दस का जोड़ नहीं सिखा रहा हूँ, लेकिन मैं ये सिखाना चाहता हूँ कि जो भी हमारा ऑपरेशन है हम जब भी कर रहे हैं तो वो किस तरीके से हो रहा है। और आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी स्केलर का ऑपरेशन है वो हमारे डेटा वेक्टर के अंदर आता है और वहाँ से हर एक एलिमेंट के ऊपर उसी ऑपरेशन को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करता है।
तो उसी तरीके से अगर हम मान लीजिए एडिशन की जगह अगर हम सब्ट्रैक्शन की बात करते हैं तो मैंने यहाँ पे एक ये डेटा वेक्टर लिया है 12, 13, 15, 17 का, और उसमें से हम 10 को सब्ट्रैक्ट करना चाहते हैं। तो अब तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि इसमें से क्या होगा। जैसे कि अगर हम अपना डेटा वेक्टर लिखते हैं यहाँ पे 12, 13, 15 और 17, और फिर हम जो हमारा माइनस टेन है इसको हम ऑपरेट करते हैं तो क्या होगा, ये हमारा हर एक एलिमेंट में हमारा 10 10 सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो उत्तर क्या आ जाएगा, जब ये वैल्यू हमारी 12 के ऊपर आती है तो हो जाएगा 12 माइनस टेन अर्थात 2, फिर हमारी ये जो माइनस टेन हमारा 13 के ऊपर आएगा तो ये क्या हो जाएगा, 13 माइनस टेन थ्री, then 15 minus ten अर्थात 5, 17 माइनस टेन अर्थात 7। ओके, उसके बाद में देखिए ये हमारा इस तरीके का आउटकम आ जाएगा। तो फिर से आपने देखा कि चाहे एडिशन था चाहे सब्ट्रैक्शन था, ऑपरेशन का जो तरीका है वह दोनों में एक सा ही था। जो भी ऑपरेशन है वो हमारे डेटा वेक्टर के हर एक एलिमेंट के ऊपर होगा। उसी तरीके से अब जब हम मल्टीप्लिकेशन की बात करते हैं और अगर हम यहाँ पे एक डेटा वेक्टर लेते हैं 2 3 5 7 और उसमें से हम 10 को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होगा, ये जो स्टार और 10 सबसे पहले 2 के साथ आएगा और ये बन जाएगा 2 इंटू टेन, इसका उत्तर आ जाएगा 20। फिर यह जो स्टार और 10 है ये हमारा 3 के साथ आके अटैच हो जाएगा और ये बन जाएगा 3 इंटू टेन, इसका उत्तर आ जाएगा 30। फिर यह जो स्टार 10 है ये हमारा 5 के साथ में आके ऑपरेट हो जाएगा अर्थात 5 इंटू टेन और ये उत्तर आ जाएगा 50। और फिर ये जो हमारा स्टार 10 है ये हमारा 7 के साथ आ जाएगा और ये उत्तर हो जाएगा 7 इंटू टेन अर्थात 70। और यही देखिए आपको स्क्रीनशॉट में मैंने यहाँ पे दिखाया भी है। अब अगर आपने मल्टीप्लिकेशन कर लिया है तो डिवीज़न में तो कोई बात ही नहीं है, कोई समस्या की बात ही नहीं है। अब कैसे कि अगर हम यहाँ पे मान लीजिए कोई एक डेटा वेक्टर लेते हैं 12, 13, 15, 17 और इसको हम 10 से डिवाइड करते हैं तो फिर से क्या होगा, यही ऑपरेशन हमारा हर एक एलिमेंट के साथ आ जाएगा। सबसे पहले ये 12 के साथ में आएगा और यहाँ पे हो जाएगा 12 डिवाइडेड बाई 10, उत्तर आ जाएगा 1.2। और फिर अगले स्टेप में ये वाला ऑपरेशन हमारा जो भी दूसरे नंबर पे एलिमेंट है 13 उसके ऊपर आ जाएगा और ये वैल्यू हो जाएगी 13 डिवाइडेड बाई 10, इसका उत्तर आ जाएगा 1.3। उसके बाद में ये जो 10 हमारा 15 के ऊपर आ जाएगा और ये हो जाएगा 15 डिवाइडेड बाई 10 और ये वैल्यू हमारी बन जाएगी 1.5।
और फाइनली ये जो हमारा डिवाइडेड बाई टेन है ऑपरेशन है, ये हमारा अंतिम जो एलिमेंट है सेवनटीन उसके ऊपर आ जाएगा और ये वैल्यू हो जाएगी सेवनटीन डिवाइडेड बाई टेन जो होती है वन पॉइंट सेवन। और आप देख सकते हैं कि यही चीज़ तो देखिए यहाँ पे स्क्रीनशॉट में आपको दिखाई पड़ रही है, राइट। तो अब आपने देखा कि जब भी हम कभी किसी डेटा वेक्टर और स्केलर का ऑपरेशन कर रहे हैं तो हमारा एक ही नियम है कि जो भी स्केलर के ऊपर हमारे ऑपरेशंस होने हैं वह डेटा वेक्टर के हर एक एलिमेंट के अंदर होंगे और उसमें चाहे दो एलिमेंट हो डेटा वेक्टर में, चाहे पचास एलिमेंट हो, यही ऑपरेशन हमारा आगे भी कंटिन्यू करता जाएगा। अब चलिए आपको कॉन्फिडेंस करने, करने के लिए, कॉन्फिडेंट बनाने के लिए हम आपको यही ऑपरेशन अपने आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाते हैं। अब अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर हम कोई एक डेटा वेक्टर ले लेते हैं 11, 12, 13, 14, राइट, और उसमें से अगर हम मान लीजिए 10 को ऐड करने की कोशिश करते हैं तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये जो 10 हमारा है ये हमारा हर एक एलिमेंट में आकर के ऐड हो जाएगा, 11 प्लस 10, 12 प्लस 10, 13 प्लस 10, 14 प्लस 10 इत्यादि। और इसी डेटा वेक्टर में अगर हम सब्ट्रैक्शन करने की कोशिश करें और हम हर एक एलिमेंट में से हम 10 को घटाने की कोशिश करें तो हमारा वो इस डेटा वेक्टर के हर एलिमेंट में से हमारा 10 सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। और आप इंटर करेंगे तो देखिए आपका उत्तर क्या आ जाएगा, 11 में से गया 10, 1, 12 में से गया 10, कितना बचा 2, उसके 13 में से गया 10, कितना बचा 3, और 14 में से गया 10, बचा 4, राइट। अब उसी में से अगर आप इसी में से आप अगर इसको मल्टीप्लाई करने की कोशिश करें तो भी देखिए हो जाएगा कि आपको हर एक एलिमेंट को आप यहाँ पे 11, 12, 13, 14 इसको आप अगर 10 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये तो काम होगा। देखिए एंटर करते हैं तो 11 into ten, hundred ten, twelve into ten, hundred twenty, thirteen into ten, hundred thirty और उसके बाद में 14 इंटू टेन, हंड्रेड फोर्टी आ गया। और उसी तरीके से आप अगर यहाँ पर डिवीजन की बात करनी है, भाग देने की बात करनी है, तो अगर आप इसी डेटा वेक्टर को आप अगर 10 से डिवाइड करते हैं तो ये जो 10 का डिवीज़न है इसके हर एक एलिमेंट के ऊपर हो जाएगा। और आप अगर इंटर करेंगे यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, 11 को आपने 10 से डिवाइड किया तो ये हो गया 1.1, 12 को आपने 10 से डिवाइड किया आंसर हो गया 1.2, 13 को आपने 10 से डिवाइड किया उत्तर हो गया 1.3 और 14 को आपने 10 से डिवाइड किया तो उत्तर हो गया 1.4।
राइट, तो देखिए अब आपने ये देखा कि इस आर सॉफ्टवेयर में जब भी हम अपने इन कैलकुलेशंस को कर रहे हैं तो ये बहुत ही आसान है और इनको समझना भी कठिन नहीं है। बस आपको इतना करना है कि आपको समझना है कि ये ऑपरेशंस कैसे हो रहे हैं। और एक सवाल आता है कि ये आपको क्यों समझना है? उसके पीछे कारण देखिए ये है, जो इंसान है वह सबसे अक्लमंद है और इंसान ने ही गणित के नियम बनाए हैं जो आर को फॉलो करने हैं। आर ने गणित के नियम नहीं बनाए हैं, नियम तो इंसान ने बनाए हैं और उसी की प्रोग्रामिंग करके इंसान के बनाए हुए नियमों को आर फॉलो करने की कोशिश कर रहा है और सिर्फ आपकी सिर्फ इतनी सहायता कर रहा है कि जो बड़े-बड़े कैलकुलेशंस करने में आपको समय लगता था वो समय वो कम कर रहा है। अब इसके आउटकम्स क्या होंगे? आगे आने वाले समय में जब आप आर में भिन्न-भिन्न तरीके की प्रोग्रामिंग करने की कोशिश करेंगे, आपको भिन्न-भिन्न तरीके कैलकुलेशंस करने पड़ेंगे। वो कैलकुलेशंस कैसे करने हैं इसका फैसला आप करेंगे कि आर सॉफ्टवेयर करेगा। ये कैलकुलेशन तो आप ही को करने हैं, आपको बताना है कि यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है, इसके बाद इसको डिवाइड करना है। वह कार्य करने के लिए आपको आर को सही भाषा में इंस्ट्रक्शन देने होंगे। तो उसके लिए जो भी आपको कार्य करना है उसको आपको सोचना पड़ेगा कि आर सॉफ्टवेयर में इसी कार्य को करने के लिए हमको इस एक्सप्रेशन को कैसे लिखना है। और आर आपने जो भी इंस्ट्रक्शन दिया है उसको वो बहुत ईमानदारी से फॉलो करता रहेगा। तो अगर आपने गलत इंस्ट्रक्शन दे दिया है तो उसको आर गलत तरीके से फॉलो करेगा। एक्चुअली में आर गलत तरीके से फॉलो नहीं करेगा, आर तो सही तरीके से फॉलो करेगा, लेकिन आपने उसको गलत तरीके से दिया है। इसलिए हमको और आर को दोनों को समझना पड़ेगा कि हम दोनों एक दूसरे के नियमों को कैसे फॉलो करें। और इसके लिए जो मैं आपको ये कैलकुलेशंस के रूल बता रहा हूँ इनका समझना बहुत आवश्यक है। जब तक कि आप इन आर के नियमों को नहीं समझेंगे कि किस तरीके से आर कैलकुलेशंस करने की कोशिश कर रहा है, आप अपने कैलकुलेशंस को आर की भाषा में नहीं दे पाएंगे। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि scalar versus scalar, scalar versus data vector इत्यादि के ऑपरेशंस कैसे हो रहे हैं, इनको आप समझने की कोशिश करिए। और आज इस लेक्चर में अब मैं यहाँ पे रुकता हूँ, लेकिन आपके पास आज करने को बहुत कुछ है। आप अपने कुछ छोटे-छोटे कैलकुलेशंस लीजिए और उसको आर में करने की कोशिश करिए।
आपको आर के आउटकम पर भरोसा नहीं करना है, आपको उन कैलकुलेशंस को अपने हाथ से करना है और फिर ये क्रॉस चेक करना है कि क्या आर भी वही कैलकुलेशंस कर रहा है। इससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा और ये मैं आपको प्रॉमिस कर सकता हूँ कि आप जब आगे जा कर के बड़ी-बड़ी प्रोग्रामिंग करेंगे तो ये कॉन्फिडेंस आपकी बहुत सहायता करेगा। सो आप इन चीज़ों की प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर में कुछ और कैलकुलेशन के साथ आपके साथ, अ, सीखने और समझाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।